Good morning students, music के जित्ते भी student हैं, सब लोग practical से निवरत हो चुके होंगे, practical सब का complete हो गया है, शायद practical में सब को अच्छे नंबर मिले होंगे, practical सब का अच्छा हुआ होगा, अब सब को theory की चिन्ता है, कि 23 तरीको हमारा theory का paper होने वाला है, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको छोटे छोटे tips के माध्यम से आप लोगों को बताऊँगा कि हम theory का paper किस प्रकार से करें, क्योंकि हमारा जो subject है, बहुत सारे बच्छों को नाम भी पूरा याद नहीं है, हिंदुस्तानी music melodic instrument code no.035, यह हमारा subject है, इस subject का paper इस बार कैसा आने वाला है, 2022 और 23 का आप लोगो इसकी ने pattern change किया है, जिसमें आपको पहले सलेवस के बारे में पता होना चाहिए कि हमारे सलेवस में क्या-क्या आने वाला है, तो देखेंगे, आपको 8 questions मिलेंगे, छोटे, जो एक number के होंगे, 8 questions है, छोटे होंगे, और उसके अंदर definitions हैं, question को match करना है, और आपको राग प पढ़ना होगा, ध्यान से पढ़ना होगा, तो छोटे question में, ग्राम, मुर्चना, अलंकार, अलाप, तान, गमक, मीड, कर्ण, करिंतन, जमजमा, घशीट और सूत, ये छोटी-छोटी definitions हैं, इनको आपको ठीक से याद करना है, ये आपके paper में 6 number की होगी, 30 number का हमारा जो paper हो होने वाला है, उसमें 6 number की होगी, उसके अलाबा आपका time theory of ragaz, यानि रागों का समय सिध्धान्त लिखो, तो ये है भी आपका 6 number का होगा, और ये है, हर साल question आता है, इस बार भी 100% इस question के आने की संभावना है, तो रागों का समय सिध्धान्त आपको ठीक से पढ़ना है, उसमें point wise आपको answer देना है, कम से कम भी आपका 2 page का answer होना चाहिए, time theory of ragaz, इसके बारे में मैं दूसरा वीडियो आपको बना करके हैं, उसमें आपको time theory of ragaz, इसके बारे में specially आपको पढ़ाऊंगा, तो आपको एक बार केवल इनके बारे में जानकरी लेना है, इसके बार म life sketch के अंदर आपके है, इनायत खान, मुस्ताकली खान और अलाउदिन खान, यह हमारे प्राचिन संगीत के विद्वान होए हैं, तो इनका life sketch लिखना है, कौन से घराने के थे, क्या बजाते थे, इन्होंने क्या-क्या उपलब्दियां प्राप्त करी अपने जीवन में, इस यह दोनों मिला करके आपके 6 नंबर के question आपके question paper में आएंगे, board exam में, इसके अलावा जबताल और रूपकताल, इसकी एक गुन, यानि ठाह, दुगुन, तीगुन और चोगुन, इसको आपको लिपी बद्द करके copy में लिखना है, आप इसको वसिम आपको ठीक से किस प्र करके आपको मैं डाल दूँगा, तो आप उसमें देख सकते हैं, क्योंकि यह बड़ा easy है, और इसमें कोई number कटने का chance नहीं है, तो यह भी आपका 6 नंबर का आएगा, तो 6 नंबर बहुत होते हैं, 30 में से 6 नंबर लाना, क्योंकि music में ज्यादातर बच्चे handed out of handed लेकर के आ tuning of the instrument, आपने जो सितार subject लिया है, जो आपने melodic instrument लिया है, उसमें सितार के बारे में ज्यादा तर पूझा जाता है, क्योंकि सितार में सारी चीज़ें आ जाती है, जो string instrument में होनी चाहिए, तो सितार को ही हमें लिखना चाहिए, तो सितार के जो man-tar होते हैं, जो उपर के man-s फिफ वाला और चिकारी के तार जो लास्ट वाले है वो कौन से स्वर में ट्यून किये जाते हैं यह आपको आप इसको रेडिंग कर सकते हैं उससे आपको समझ आ जाएगा तो सितार को आप ठीक से पढ़ करके जाएंगे इसके लावा एक इंपोर्टेंट क्यूस्टन होता है वो होता है notation यानि स्वर लिपी वो सबके लिए complicated भी होता है तो स्वर लिपी वाला आप लोगों को ध्यान करना है कि हमारे कोर्स में तीन रागे हैं राग मालकौस राग बागेश्री और राग भहरव इन तीनों रागों को ठीक से पढ़ना है और इनके अंदर आप जो instrumental ज गत को किस प्रकार से लिपी बिद्द किया आजाता है मैं वैसे तो hemmaire class के गरुप में डाल दिया है लेकिन आप देख सकते हैं लेक्त कुछी स्केरिप्ट कैसे किया जाता है इसकी गत है गत की इन question के अंदर आपको दो-दो एक-एक लाइन के द्रांसर देना है, और इसके अंदर आठ question है, यह A section है, इसमें तीन section बनाए गए है, A section, B section और C section, A section है वो per question 1 number का है, एक number का है, B section में per question 2 number का है, और C section में per question है, वो है 6 number का, यह बड़े question है, तो आप ध्यान करें कि कोई भी question छोड़े नहीं हरे question के अंदर coin कोई आपको option मिला है ये राग नहीं तो ये करो ये grant नहीं तो ये करो ये life's case नहीं तो ये करो और रागे तीनों आ रही है तो ये तीनों आपको करनी चाहिए इससे आपको 100% full marks मिल सकते हैं इसके बारे में अगर आपको कुछ भी पूछना हो कि हमें ये chapter समझ में नहीं आया तो आप comment दे करके आप पूछ सकते हैं कि मुझे ये question समझ में नहीं आया मुझे बताईए तो मैं उसके बारे में आपको अलग से बता दूँगा वैसे मैं एक साथ अगर इसको सारी चीजे पढ़ाऊं तो आपको थोड़ा से मुश्किल होगा इसलिए मैं छोटे question का एक video बना दूँगा जिसमें मैं फटाफट जो भी है बोल करके बता दूँगा और साथ साथ में उसकी जो lyrics है वो लिखी वी है वो भी आपको मैं send कर दूँगा ताकि आप उसमें देख करके सारे course की चीजे ही पढ़ें अभी हमारे को basic पढ़ने का समय नहीं है क्योंकि 23 तारीक को हमारा exam है तो आप लोग इसको ठीक परकार से समझें कि हम क्या पढ़ने वाले हैं क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है लिखने का थोड़ा भ्यास करें हरे question को थोड़ा थोड़ा लिख करके भ्यास करें वरना हम वहाँ पर जाते समय हम language में कहीं कहीं गड़बड कर देते हैं तो language हमारे ठीक होने चाहिए हमारे जो sentence है वो proper होने चाहिए और answer को थोड़ा touch करना है ठीक है तो next video में मैं आपको subject जो है वो क्या और कैसे लिखना है क्या लिखना है यह आपको बताऊंगा अभी तो मैंने cable paper का pattern आपको बताया है